Hello friends, welcome to study cafe. दोस्तों, दुनिया की सबसे ऊँची प्रतिमा बनकर तैयार हो गई है। शनिवार यानी 29 अक्टूबर को इसका लोकार्पण समारोह शुरू होने जा रहा है। राजस्थान में राजसमंद ज़िले की नाथद्वारा में बनी शिव प्रतिमा की ऊंचाई तीन सौ उनहत्तर फीट है, जिसे विश्वास स्वरूपम नाम दिया गया है। दोस्तों, बता दें कि प्रतिमा को बनाने में 10 साल का समय लगा। इसे दुनिया की टॉप फाइव सूची प्रतिमाओं में स्थान मिला है। इसे संत कृपा सनातन संस्थान द्वारा तैयार किया गया है। लोकार्पण समारोह 29 अक्टूबर से शुरू होकर 6 नवंबर तक चलेगा और इसकी शुरुआत मुरारी बापू की रामकथा से होगी। दोस्तों, नाथद्वारा की गणेश टेकरी पर बनी यह प्रतिमा इक्यावन बीघा की पहाड़ी पर बनी है। इस प्रतिमा में भगवान शिव ध्यान एवं अल्लड़ की मुद्रा में विराजित हैं। प्रतिमा की ऊंचाई इतनी है कि जो कई किलोमीटर दूर से आने पर नजर आती है। रात में भी यह प्रतिमा स्पष्ट रूप से दिखाई दे, इसलिए विशेष लाइट का प्रबंध किया गया है। दोस्तों, तीन सौ उनहत्तर फीट की ऊँची इस प्रतिमा के विश्व की सबसे ऊँची शिव प्रतिमा बनने की कहानी भी दिलचस्प है। एक रिपोर्ट के अनुसार जब साल 2012 में इस प्रतिमा को बनाने का प्लान हुआ तो इसकी ऊंचाई दो सौ इक्यावन फीट रखने की योजना बनाई गई, लेकिन बाद में निर्माण के दौरान इसकी ऊंचाई तीन सौ इक्यावन फीट तक पहुँच गई। इसके बाद शिव की जटा में गंगा की जलधारा लगाने की योजना बनाई गई तो इसकी ऊंचाई तीन सौ उनहत्तर फीट तक पहुँच गई। इस प्रतिमा में लिफ्ट, सीढ़ियाँ, हॉल आदि भी बनाए गए हैं। इस निर्माण के दौरान 3000 टन स्टील और लोहा, 2.5 लाख क्यूबिक टन कंक्रीट और रेत का इस्तेमाल हुआ है। 250 किलोमीटर रफ्तार से चलने वाली हवाएँ भी मूर्ति को प्रभावित नहीं करेंगी। स्टैचू ऑफ बिलीफ की कल्पना मिराज ग्रुप उदयपुर के चेयरमैन श्री मदन लाल पालीवाल ने की थी। इस अवधारणा को आगे स्टूडियो माटूराम आर्ट द्वारा विकसित किया गया था, जिसने तीन सौ इक्यावन फीट ऊँची मूर्ति को डिजाइन किया था। दोस्तों, अगर बात करें दुनिया की पाँच सबसे ऊँची शिव प्रतिमाओं की तो विश्वास स्वरूपम जो राजस्थान में 29 अक्टूबर को लोकार्पण होगा, उसकी ऊंचाई तीन सौ उनहत्तर फीट है। कैलाशनाथ महादेव मंदिर जो नेपाल में है वो एक सौ तिरालीस मीटर की है। मरुदेश्वर मंदिर कर्नाटका में है, वो 123 मीटर है। आदि योग मंदिर तमिलनाडु 112 मीटर की है। मंगल महादेव मॉरिशस जो 108 मीटर की है। तो दोस्तों, आपको याद रखना है कि दुनिया की सबसे ऊँची प्रतिमा शिव की अब राजस्थान में।